खरगोन शहर की नूतन नगर में संचालित हो रही रिया कला मंच द्वारा, दो दिवसिय चित्र कला प्रदर्शनी का शनिवार को समा सेवी शालिनी रतोरिया ने शुभारम किया, प्रदर्शनी में तीन कमरों में संस्था से जुड़े चित्रकारों की बनाई पैंटिंग से दिवारे पटी नजर आई, इन पैंटिंग में बच्चों के साथ युवा कलाकारों ने अपनी कला के विभिनर रंगों को उके रहे हैं, जहां प्रक्रति की सुंदर्ता, मनुष्य की सोच, अध्यात्मक सामाजिक, भगवानों के चित्र आदी विश्यों पर कलाकारी दिख अपनी कलपनाओं को ब्रश के जरिये, कैनवास पर और रंगों के प्रभाव से मन भावन चित्र उके रहे हैं, मुख्य अतीती रतोरिया ने आईजन की सरहना करते वे कहा कि प्रदर्शनी में एक से बढ़कर एक चित्र लगाए गये हैं, जो चित्रकारों की अद्भूत प पर दिखाई दे रही है, भारत में जो आर्ट है, इसका बहुत विशेश महत्व है, और रिया कला मंच सतत कई वर्शों से यहां बच्चों को ड्रॉइन, पेंटिंग, कलरिंग, स्केचिंग में पारंगत कर रहा है, और आज जो यहां पेंटिंग्स देखने को मिलिये तो क्योंकि यहां वाटर कलर, पेंट शेडिंग, पेंसल शेडिंग, और केंवास पेंटिंग, ओईल कलर, यह सारा वर्क एक साथ जब देखने को मिला, तो मुझे ऐसा लगता है, कि इन लोगों का काम बहुत अद्वी दिये है, और सारा पूरा टीम और उनके विद्यारती करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिलकुल बिना भुलें